Hello everyone, welcome to my YouTube channel Musical Instrument with Ritika and my name is Ritika and आज मैं काफी टाइम बाद वीडियो लाई हूँ कीबोर्ड की और काफी टाइम से नहीं डाल पाए थे वीडियो So, आज का जो टॉपिक मैंने चूज किया है वो है मेजर स्केल मेजर स्केल का टॉपिक है कि मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप मेजर स्केल निकाल सकते हो किसी भी नोट का मेजर स्केल आप कैसे निकालोगे अगर आपको अभी तरग कोई भी गन्फ्यूजन रही हो स्केल निकालने में कि क्या है ये स्केल और क्या है ये major major minor क्या होता है ये चीजे अगर आपको कोई भी तरह की confusion रही हो तो इस वीडियो में आपकी सारी confusion clear हो जाएगी I hope so and I'm sure also so let's start to the video so guys सबसे पहले आप ये जान लो कि जो ये notes है C, D, E, F, G, A, B, C तो अभी हर एक note से क्या होता है हर एक note का एक scale निकलता है ठीक हर एक note का scale होता है हर एक note से हम chords बजाते हैं और हर एक note का scale बजता है like C chord है C major chord है so this is C major chord तो इधर क्या है पूरा हम C कर scale आएगा तो ये पूरा क्या हो गया C का scale बजा दिया मैंने ये C major chord है और ये पूरा अब याप इसको साथ साल बजा रहे हैं अभी तर हम क्या कर रहे हैं यहां पर हम chord बजा रहे हैं और यहां पर हम पूरा-पूरा scale बजा रहे हैं तो यह आप scale कैसे निकालते हो अब लाइक मैं बजाती हूँ D major chord अगर मैं D major chord बजाती हूँ तो मैं D major scale ही बजाओंगी तो यह क्या बज़ता है D major scale बज़ता है इसमें यहां पर आ रहे हैं तो यह क्या बज रहे है D major scale अभी मैं E major scale अगर बजाओंगी तो तो यह हमारा क्या बज़ेगा E major scale जिसमें की यह नोट आ रहे है तो यह हमारा E major scale हो गया अभी इस तरह से F major scale sorry F major scale okay तो यह आपका F major chord F major scale हो गया उसी तरह से आगे continue रहता है G major then A major और फिर B major B major थोरा से आपको देखना पड़ेगा 1 2 3 this is B major ठीक है तो अब मैं आपको बताऊंगी की C major scale निकालते कैसे हैं तो C major scale निकालने का formula जो है वो है whole whole half whole whole half यह C major scale निकालने का formula है ठीक है whole whole half whole whole half like C to D whole note हो गया पूरा एक note हो गया यह होता है tone one tone and यह होता है semi tone semi tone यह semi tone बज रही है और यह tone बज रही है पूरी पूरी tone बज रही है तो इसमें whole note क्या होगा C to B whole note फिर D to E whole note फिर E to F half note तो whole whole half then whole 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 then half तो यह C major का formula है whole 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 half whole whole half first वाले को हम नहीं बोलते है कुछ क्योंकि यहां से यहां जबाते न तो एक whole पूरा एक बनता है यहां से यहां जबाएंगे इस पे finger रखेंगे तो यह whole नहीं है सप्गते हैं यहां से यहां जबा रहा एक whole note बन रहा है C to B whole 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 this formula है और iba इसी तरह से आप B बना सकते हो E to be F आई किसी भी नोट से आप इसी फॉर्मिला से मेजर स्के लिकाल सकतें तो एफ से जी होल then again whole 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 half then whole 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 half तो यह हमाना क्या होगा F major scale का formula बन जाएगा ठीक है तो इसी तरह से आप D से भी D का भी major scale लिकान सकते हो whole whole half whole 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 half तो D major chord में भी जैसा कि आप देखतो D major chord में यह जो की है ना यह भी आती है तो इसमें जो scale है उसमें भी यह आता है ठीक है तो इसमें scale में भी इसके यह note आता है तो इस तरह से आप किसी भी note का major scale निकाल सकते हो यह बहुत easy formula है और इसके अगर आपको जैसे practice करने हो तो आप यह practice कर सकते हो कि आप साथ में C chord दबाओ और C करो पिर D major chord वाँ तो आप E major chord लिगाओ और तो आप E major scale बजाओ देन F major scale बजाओ तो आप G major scale बजाओ धी major scale बजाओ आप सब्सक्राइब कर लिजेगा सब्सक्राइब करने से कुछ भी नहीं करता है so thank you very much for watching my video